यदि आप दुखी हैं क्योंकि आप कड़ी मेहनत कर रहे हैं, लेकिन सफलता नहीं मिल रही है, यदि आप दुखी हैं क्योंकि लोग आपको कम आंकते हैं और आपको हल्के में लेते हैं, तो आपको ये जानने की जरूरत है कि केवल आप ही इसे बदल सकते हैं। मेरे पास एक खूबसूरत किताब है जिसने ज्यादातर सफल लोगों की मदद की है। आपने इसके बारे में सुना होगा, द सात habits of highly effective people या स्टीफन कोवे द्वारा लिखित एक स्व सहायता पुस्तक है। पुस्तक व्यक्तिगत और व्यावसायिक समस्याओं को हल करने के लिए एक समग्र, सिद्धांत केंद्रित दृष्टिकोण प्रस्तुत करती है। कोवे सात आदतों का सुझाव देते हैं, जिनका यदि नियमित रूप से अभ्यास किया जाए तो कई स्तरों पर किसी के जीवन में सुधार हो सकता है। कोवे बताते हैं कि अत्यधिक प्रभावी लोग सक्रिय होते हैं, जिसका अर्थ है कि वे अपने कार्यों की जिम्मेदारी लेते हैं और अपनी परिस्थितियों के लिए दूसरों को दोष नहीं देते हैं। वह मन में अंत के साथ शुरू करने के महत्व पर जोर देता है या जीवन में क्या हासिल करना चाहता है और उन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए कार्यों को प्राथमिकता देने का एक स्पष्ट विचार है। कोवे जीत जीत समाधान और समानुभूतिपूर्ण सुनने के मूल्य पर भी जोर देता है। पुस्तक का केंद्रीय विषय यह है कि लोग अपने दृष्टिकोण और व्यवहार को बदलकर और ईमानदारी, जवाबदेही और व्यक्तिगत विकास जैसे सिद्धांतों पर ध्यान केंद्रित करके अपने जीवन को बदल सकते हैं। कोवे के विचारों ने लाखों लोगों को प्रभावित किया है और उनके व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन के दृष्टिकोण को बदल दिया है। पुस्तक की दुनिया भर में 25 मिलियन से अधिक प्रतियां बिक चुकी हैं और इसे व्यक्तिगत विकास के क्षेत्र में एक क्लासिक माना जाता है। ये सात आदतें इस प्रकार हैं। एक, सक्रिय रहें, परिस्थितियों के बदलने की प्रतीक्षा करने के बजाय अपने कार्यों के लिए पहल और जिम्मेदारी लें। दो, अंत को ध्यान में रखकर शुरुआत करें, अपने लिए स्पष्ट लक्ष्य निर्धारित करें और बड़ी तस्वीर को ध्यान में रखते हुए उनकी ओर काम करें। तीन, पहले चीजों को पहले रखें, अपने कार्यों को प्राथमिकता दें और तुच्छ चीजों में खो जाने के बजाय जो सबसे महत्वपूर्ण है उस पर ध्यान केंद्रित करें। चार, जीत जीत के बारे में सोचें, व्यक्तिगत जीत पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय ऐसे समाधानों की तलाश करें जो इसमें शामिल सभी को लाभान्वित करें। पाँच, पहले समझने की कोशिश करें, फिर दूसरों के द्वारा समझे जाने की कोशिश करें, दूसरों को समानुभूति से सुनें और उनके दृष्टिकोण को समझने की कोशिश करें, बजाय इसके कि केवल अपना संदेश दूसरों तक पहुंचाने पर ध्यान केंद्रित करें। छह, तालमेल बिठाएं, दूसरों के साथ मिलकर काम करें ताकि आप अपने दम पर बेहतर परिणाम हासिल कर सकें। सात, आरी को तेज करें, शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक और भावनात्मक नवीनीकरण गतिविधियों में समय लगाकर खुद को लगातार सुधारें और विकसित करें।